Justforcode दोस्तों, आ गया हूँ आप लोग के लिए और अमेजिंग पार्ट लेके E-commerce DEVELOPMENT का। तो प्रीवियस वीडियो में हमने कहाँ पर काम किया था, यहाँ पर E-commerce होम पेज पे काम कर रहे थे। बाय प्रोडक्ट पे क्लिक करते ही प्रोडक्ट हमारा बाय होता है। तो सबसे पहले इंस्पेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर जाके यानी कि जो एप्लीकेशन में जाना है इस तरीके से, और यहाँ पर आपको जो आपका ऑल ऑर्डर डेटा होगा इसको यहाँ से डिलीट कर देना, और यानी कि ऑल ऑर्डर डेटा को हम यहाँ से डिलीट कर देंगे, ठीक है। ऑल ऑर्डर डेटा डिलीट करने के बाद आपको आ जाना अपने वी एस कोड में। वी एस कोड में आने के बाद देखिए आपने पुश किया था डेटा, यानी कि पुश, पुश किया था, ऑर्डर को यहाँ से प्लेस किया था। एक यहाँ पर एक और प्रॉपर्टी सेट करेंगे स्टेटस के नाम से, ताकि हम इसको ट्रैक कर सकें। स्टेटस के नाम से प्रॉपर्टी सेट करिए और यहाँ पर डिफाइन कर दीजिए ऑर्डर प्लेस्ड, ऑर्डर प्लेस्ड, इसे लिख देंगे ऑर्डर प्लेस्ड। बस इतना ही लिखना है आपको और कुछ नहीं करना है। यानी कि जो आपने डेटा इंसर्ट किया था ये आपका बाय प्रोडक्ट डॉट जे एस में होगा, ठीक है। यहाँ पर जो आपने, अ, फंक्शन जिस पर क्लिक करने के बाद आपने काम किया था, ये आपका बटन बाय बटन पर जब क्लिक होता है तो ये जब आपने इंसर्ट किया था प्रोडक्ट, यानी कि जब आपने पुश किया था तो उसके साथ एक और स्टेटस को पुश करेंगे, यानी कि स्टेटस नाम का एक प्रॉपर्टी पुश करेंगे, ठीक है। उसके बाद आपको आना रिलोड करना है। रिलोड करने से पहले आपको कैच क्लियर कर लेंगे, यानी कि इस तरह से कैच क्लियर कर लेना, उसके बाद ही आपको टेस्टिंग करना है। कैच क्लियर करेंगे इस तरीके से। <clears throat> मैंने कैच क्लियर किया, यहाँ पर मैंने रिलोड किया इस तरीके से, और यहाँ पर इंस्पेक्ट करके अगर आप, अ, जो है एप्लीकेशन में जाइए, देखिए एप्लीकेशन में जाएंगे तो अभी यहाँ पर कोई भी की नहीं दिखेगा ऑल ऑर्डर डेटा के नाम से। जब आप बाय पे क्लिक करेंगे, देखिए मैंने यहाँ कैश ऑन डिलीवरी सेलेक्ट किया और यहाँ से मैंने प्रोडक्ट मैंने डिफाइन कर दिया फाइव और बाय पे क्लिक कर देता हूँ। ये देखिए ना, प्ले, ऑर्डर प्लेस हो गया। ऑल ऑर्डर डेटा में जाके देखेंगे तो एक ऑर्डर आपका आ गया। इसके अंदर स्टेटस नाम का एक प्रॉपर्टी सेट हुआ, उसमें ऑर्डर प्लेस्ड ये लिख के आ गया, ठीक है। बस इतना करना है। उसके बाद अब हमें, अ, फिर से एम्प्लॉय पैनल पे काम करना है। तो एम्प्लॉय पैनल को भी जरा ओपन कर लीजिए यहाँ से। ये आपका एम्प्लॉय पैनल, इसको ओपन कर लेंगे। यहाँ पर काम करना है आपको एक और यहाँ पर आपको मेन्यू बनाना है। तो सबसे पहले आ जाइए जरा वी एस कोड में, इसको कट कर देंगे। बस इतना, यहाँ पर इसमें सिर्फ इतना ही काम करना था, ठीक है। एम्प्लॉय पैनल के अंदर आएंगे, पेजेस को मैंने मिनिमाइज कर दिया। आपका एम्प्लॉय पैनल, इसके अंदर से एम्प्लॉय डॉट HTML इसको ओपन करेंगे सबसे पहले। और देखिए नीचे की तरफ आपका यहाँ पर एक्टिव लगा होगा, यहाँ से एक्टिव हटाएंगे, यानी कि जो एक्टिव लगा होगा इसके, चलिए अभी एक्टिव मत हटाइए, मैं बत-, बताता हूँ आपको। ये जो यूएल है इसको मिनिमाइज करेंगे और ये जो सेट एरिया वाला बटन है इसको मिनिमाइज करेंगे इस तरीके से, और दोनों को कॉपी कर लेंगे। कंट्रोल सी कर ले, कॉपी कर लीजिए जरा, इसके जस्ट नीचे कंट्रोल we करेंगे। एक बार पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ पर डिफाइन कर देना मैनेज ऑर्डर। यहाँ पर लिखेंगे इस तरीके से मैनेज, यानी कि यहाँ पर लिख देंगे आप मैनेज ऑर्डर, ठीक है। मैंने ये डिफाइन कर दिया इस तरीके से मैनेज ऑर्डर। उसके बाद आपको क्या करना है, इसमें शो लगा होगा, इसके ऊपर वाले में यहाँ पर शो लगा होगा, इसको हटा देंगे। इसमें शो रहने देंगे, यानी कि ये जो शो है इसको रहने, इसको हमें दिखाना ही है। और यहाँ पर डिफाइन कर देंगे all order data, all order data, ये मैंने लिख दिया। उसके बाद नीचे वाले में आपको लिखना है, यानी कि ऑल डिस्प्ले, यानी कि ऑल डिलीवर डेटा, यहाँ पर लिखना है इस तरीके से ऑल डिलीवर डेटा, ये आपको लिख देना है, ठीक है। उसके बाद आइकन का नाम, अगर आप आइकन का वो चेंज करना चाहें तो चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर जो आपका आइकन हो जाएगा वो कॉग और सेट कर दीजिए, यानी कि कॉग, कॉग का मतलब होता है सेटिंग का आइकन आएगा, ठीक है।
उसके बाद आपको कुछ और अच्छा इसके ऊपर वाला जो यूएल होगा आपका, ये जो मिनिमाइज करके रखा है, इसको आप ओपन करेंगे इस तरीके से। और यहाँ पर देखिए एक्टिव लगा होगा इसमें, यानी कि ये वाला एक्टिव होगा, इसको एक्टिव यहाँ से हटा देंगे, ये एक्टिव हटा देंगे यहाँ से, ठीक है। उसके बाद आपको फिर से मिनिमाइज कर देना है इस चीज़ को। दूसरा यूएल जो अभी आपने बनाया इस तरीके से, इसमें आ जाएंगे और यहाँ पर नीचे इधर आएंगे, इधर है ना। तो इसमें देखिए सबसे पहले आपको ये डायनेमिक पेजेस के अंदर डिलीवरी में लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखिए ऑल ऑर्डर डेटा डिजाइन, यानी कि ऑल ऑर्डर डिजाइन इसे लिखिए जरा, ऑल ऑर्डर डिजाइन मैंने यहाँ पर लिखा है इस पेज का नाम। उसके बाद यहाँ पर भी इसका भी नाम चेंज कर देंगे, all deliver design, all deliver underscore design, ये मैंने नाम रखा है पेज का। उसके बाद इसमें जो है एक्टिव लगा होगा नीचे वाले में, इसको एक्टिव यहाँ से हटाना है और इसके में ऊपर वाले में लगा देना है, ठीक है। इतना करने के बाद आपको क्या करना है, इस पेज का डिफिनेशन करना है, तो कंट्रोल एक्स करिए जरा इसको, सॉरी कंट्रोल सी कर लेंगे। और जो आपका डायनेमिक होगा, यानी कि डायनेमिक नाम का फोल्डर इसके अंदर जाएंगे और यहाँ पर कंट्रोल भी करेंगे, यानी कि आपको all all order underscore design dot H T M L इसके नाम से पेज बनाना है। ध्यान से देखिए, all order underscore design dot H T M L इसके नाम से पेज बना लेंगे। उसके बाद फिर से आएंगे, इसके नीचे वाला जो होगा यहाँ से लेकर के यहाँ तक कॉपी करेंगे, कंट्रोल सी करके। डायनेमिक फोल्डर नहीं लेंगे, सिर्फ इतना ही लेंगे, ठीक है, कॉपी कर लेंगे। उसके बाद इस पर आएंगे, फिर से क्लिक करेंगे और यहाँ पर एक और पेज बना देंगे, all deliver underscore design dot H T M L इसके नाम से, ठीक है। इस पर अभी हम, हम काम नहीं करेंगे, ऑल ऑर्डर वाले में काम करेंगे। अभी अगर आप रिलोड करके टेस्टिंग करोगे इस चीज़ की तो देखिए क्या दिखेगा, यहाँ पर कुछ नहीं दिखेगा, ठीक है, यहाँ पर हमें कुछ दिखेगा नहीं। तो हमें काम करना है, सबसे पहले इसमें नेब दिखना चाहिए, तो किसी भी डिज़ाइन को यहाँ से कॉपी करिए, ब्रांड डिज़ाइन को मैंने यहाँ से कॉपी किया कंट्रोल सी करके, और नेब का कोड यहाँ पर डिफाइन कर दूंगा, यानी कि नेब का कोड सबसे पहले कंट्रोल भी कर देंगे तो पेज लोड होती है आपको यहाँ पर नेब दिख जाएगा। ये देखिए नेब बार दिखा, ठीक है। उसके बाद हमें यहाँ पर काम करना है इसके अंदर, तो एक रो ले लेंगे। सबसे पहले आपको एक रो, रो ले लेना है और इसमें जो है आपको क्लास डिफाइन करना है। सबसे पहले एनिमेट, एनिमेट डिफाइन, सॉरी जिस तरह से मैं क्लास दिखा रहा हूँ वैसे अच्छा कॉपी कर सकते हैं आप किसी भी डिज़ाइन से। तो यहाँ पर जाएंगे और जो एनिमेशन का क्लास होगा ये पी फोर से लेकर के यहाँ तक पूरा कॉपी कर लेंगे कंट्रोल सी करके, और इसमें लाके डिफाइन कर देंगे, ठीक है। इसमें कंट्रोल भी कर देंगे तो पी फोर लगा देंगे इसके अंदर, ठीक है। उसके बाद आपको इसके अंदर एक डिव ले लेना, डॉट कॉल्यूम, कॉल्यूम डिफाइन करना है सिक्स hyphen M D, column hyphen M D hyphen twelve, बारह का एक कॉल्यूम बनाना है। इसके अंदर आपको सबसे पहले तो पी फोर डिफाइन करेंगे और बी जी वाइट डिफाइन करेंगे, तो पी हाइफन फोर डिफाइन कर देंगे। उसके बाद आपको बी जी वाइट डिफाइन करना है, तो बी जी हाइफन वाइट ये डिफाइन कर देंगे, ठीक है। अच्छा, रिलोड करके जब आप टेस्टिंग करोगे इस चीज़ की तो ये कुछ इस तरह से दिखेगा। देखिए इस तरह से दिखा। अब हमें इसके अंदर बनाना है टेबल, तो टेबल इस तरह से लिखिए जरा, टेबल और डॉट टेबल, इसमें क्लास दे देंगे ठीक से। टेबल डॉट टेबल लिखने पे उसमें टेबल की क्लास आ जाएगी। इसके अंदर एक और क्लास डिफाइन करेंगे हम, table stripped, table hyphen stripped, ये क्लास लगा देंगे इस तरीके से, ठीक है। मैंने डिफाइन किया टेबल स्ट्रिप्ड। उसके बाद साथ साथ इसके ऊपर वाला जो कॉलम जो है ट्वेल्व, इसके अंदर टेबल रिस्पॉन्सिव लगाएंगे, तो टेबल हाइफन रिस्पॉन्सिव ये लगा देना इस तरीके से, ताकि रिस्पॉन्सिव इसका बिगड़े ना। तो रिस्पॉन्सिव की स्पेलिंग देखिए सही से लिखना है आपको। इसके अंदर आएंगे एक टी एच ले लेंगे, यानी सबसे पहले टी एच डिफाइन करना है, उसके अंदर टी आर लेना है और टी आर के अंदर आपको टी एच लेना है। T H sorry T H हमें मल्टीपल लेना है, इसलिए टी एच इंटू फिफ्टीन कर देता हूँ। मुझे फिफ्टी, फिफ्टीन टी एच लेना था, इसलिए मैंने टी एच इंटू फिफ्टीन कर दिया। सबसे पहले आपको एस आर नंबर लिखना है, यानी कि सीरियल नंबर वो डिफाइन कर देंगे। उसके बाद आपको डिफाइन करना प्रोडक्ट, ठीक है, मैंने प्रोडक्ट डिफाइन किया, उसके बाद आपको डिफाइन कर देना है इस तरीके से टाइटल, यानी कि प्रोडक्ट का टाइटल क्या है वो डिफाइन करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर डिफाइन करना है क्वांटिटी, प्रोडक्ट कितना क्वांटिटी में परचेज किया गया वो यहाँ पर शो करेंगे। तो क्वांटिटी मैंने डिफाइन किया, उसके बाद आपको डिफाइन करना है क्वांटिटी के बाद आपका हो जाएगा प्राइस, तो मैंने प्राइस डिफाइन किया। उसके बाद आपको यहाँ पर डिफाइन करना है प्राइस के बाद एड्रेस, तो मैंने यहाँ पर डिफाइन कर दिया इस तरीके से एड्रेस, ठीक है, एड्रेस लिख देंगे, sorry address A double D R E S S हो जाएगा। उसके बाद आपको स्टेट डिफाइन करना है, फिर कंट्री डिफाइन करना है, स्टेट लिख देंगे इस तरीके से। उसके बाद आपको कंट्री लिखना है, तो यहाँ पर लिख देंगे हम कंट्री इस तरीके से। उसके बाद आपको लिखना है पिन कोड, पिन कोड भी लिख देंगे इस तरीके से। पिन कोड के बाद आपको परचेज डेट लिखना है, तो यहाँ पर लिख देंगे हम परचेज, ठीक है, परचेज डिफाइन करेंगे इस तरीके से। उसके बाद आपको डिफाइन करना है इस तरीके से, परचेज हो गया। यहाँ पर इसके अंदर डिफाइन करना है आपको नेम, ठीक है, तो नेम डिफाइन कर देंगे, सॉरी नेम लिखेंगे इस तरीके से। उसके बाद आपको यूज़र नेम लिखना है, तो यहाँ पर लिखिए ज़रा यूज़र नेम, तो यूज़र नेम मैंने डिफाइन किया उस तरीके से। उसके बाद आपको मोबाइल डिफाइन करना है, तो मैंने मोबाइल के नाम से यहाँ पर डिफाइन किया। उसके बाद आपको स्टेटस डिफाइन करना है, तो स्टेटस लिख देंगे। उसके बाद आपको डिफाइन करना है इस तरीके से यहाँ पर एक्शन, यानी कि एक्शन क्या किया गया वो डिफाइन करेंगे। एक्शन के अंदर यानी कि एक्शन यहाँ पर हो गया। उसके बाद आपको टीडी भी बनाना है, तो ये जो टी हेड है इसके जस्ट नीचे टी बॉडी बनाएंगे और टी बॉडी में हम क्लास दे देंगे इस तरीके से। यहाँ पर क्लास दे दिए all hyphen order hyphen list, all order hyphen list, ये क्लास दे देंगे, ठीक है। ये मैंने डिफाइन किया लिस्ट, ठीक है, ऑल ऑर्डर लिस्ट मैंने क्लास दिया टी बॉडी के अंदर। अब इसके अंदर आपको एक टी आर लेना है और तो कितना टी डी बनाना है, फिफ्टीन, तो टी डी इंटू फिफ्टीन कर देंगे, पंद्रह टी डी बनाना है। और लास्ट वाले टी डी में आएंगे, यानी कि लास्ट वाले जो दो टी डी है इसके अंदर काम करना है आपको। इसमें क्लिक कर लेंगे, इसमें क्लिक कर लेंगे। बटन लेना है सबसे पहले आपको, तो बटन उसके अंदर आपको इसमें लिख देना डिस्पैच, डी आई, इसमें लिख दिया मैंने डिस्पैच, ठीक है, डी आई एस होगा, तो मैंने डिस्पैच इस तरह डिफाइन किया। और दोनों में जाले जाएंगे, यानी कि दोनों बटन में साथ में जाएंगे, क्लास डिफाइन करेंगे बी टी एन और B T N hyphen danger, ये क्लास डिफाइन करते तो B T N hyphen danger ये मैंने क्लास डिफाइन कर दिया, ठीक है। इस तरीके से ऊपर वाले बटन में, यानी कि जो ये वाला बटन है इसमें डेंजर रहेगा और इसमें आपको प्राइमरी डिफाइन कर देना है, ठीक है। तो प्राइमरी मैंने इस तरीके से डिफाइन कर दिया और यहाँ पर आपको लिख देना है यानी कि ऑर्डर प्लेस। अभी फिलहाल ऐसे लिखेंगे, फिलहाल वो हम चेंजिंग करेंगे, फिलहाल यहाँ पर इस तरीके से आप लिखिए ऑर्डर प्लेस्ड, ठीक है, ये मैंने लिख दिया। अगर आप रिलोड करके टेस्टिंग करोगे इस चीज़ की, जब रिलोड करेंगे तो ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। देखिए दो बटन यहाँ पर दिखा, बिल्कुल परफेक्ट। अच्छा, इसके अंदर हमें कुछ और काम करना है, तो अभी जरा ये काम कर लीजिए। मैंने यहाँ पर इस तरीके से जाकर सभी सभी बटन में एक साथ जाता हूँ और इसमें क्लास डिफाइन करूँगा text hyphen no wrap, text hyphen no wrap, no, ये डिफाइन कर देंगे, ठीक है। अभी ही डिफाइन कर दिए इस चीज़ को, टेक्स्ट नो रेप। उसके बाद आपको ये वाला टीडी है, ये बार बच गया, इसमें भी आपको डिफाइन करना है, इसको कॉपी करिए जरा कंट्रोल सी करके क्लास, और ये वाले टीडी में भी डिफाइन कर देंगे कंट्रोल we. उसके बाद ये सेम क्लास आपका सभी में होना चाहिए, यानी कि सभी टीएच में भी होना चाहिए। यहाँ पर इस तरीके से सभी में एक साथ जाऊंगा मैं, यानी कि सभी में एक साथ जाएंगे और यहाँ पर कंट्रोल भी कर देंगे। टेक्स्ट नो रेप सभी में यहाँ पर भी लगा देंगे। अगर आप रिलोड करके टेस्टिंग करोगे इस चीज़ की तो ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। अच्छा, इसमें जो भी कंटेंट होगा वो सेंटर में होना चाहिए, इसलिए जो टेबल है, यानी कि जो टेबल है इसमें आपको टेक्स्ट सेंटर डिफाइन करना है, तो टेक्स्ट हाइफन सेंटर ये डिफाइन कर देंगे इस तरीके से, ठीक है।
अभी हमें काम करना है तो अब हमें क्या करना, इसके लिए JavaScript का काम करना है। तो JavaScript का काम करने के लिए आपको आना है, इसको मिनिमाइज करिए ज़रा, इसको भी मिनिमाइज कर देंगे। हमें JavaScript का काम करना है तो एम्प्लॉय डॉट जेएस के अंदर जाएंगे। ये रहा आपका जेएस फोल्डर, इसके अंदर से एम्प्लॉय डॉट जेएस को ओपन करिए और सबसे बॉटम में काम करेंगे। लेकिन बॉटम में काम करने से पहले ऊपर की तरफ जाइए, एक फंक्शन कॉल कर दीजिए यहाँ पर, यानी कि एल में एक फंक्शन कॉल कर देंगे हम यहाँ पर। इसको मैंने कॉपी पेस्ट किया इस तरीके से और यहाँ पर डिफाइन कर देंगे हम ऑल ऑर्डर डेटा, यानी कि ऑल ऑर्डर डेटा इस नाम से हमने आ, हमारा डिज़ाइन क्या है, सॉरी डिज़ाइन वाले पेज का नाम यहाँ पर देते हैं। तो ये जो आपका ऑल ऑर्डर डिज़ाइन है इसको रीनेम करेंगे यहाँ से और कंट्रोल ए करके कंट्रोल सी कर लेंगे, यानी कि इसका नाम कॉपी कर लेंगे और यहाँ पर लाके अपने JavaScript में यहाँ पर डिफाइन कर देंगे, यानी कि इसको चेंज कर देंगे कंट्रोल we, ठीक है। सेम नाम देना है यहाँ पर all order underscore design dot H T M L. उसके बाद आपको यहाँ पर डिफाइन करना है ऑल ऑर्डर डेटा फंक्शन, इस तरीके में डिफाइन कर दिया, यानी कि ऑल ऑर्डर फंक्शन डिफाइन कर दीजिए या ऑल ऑर्डर यानी कि मैनेज ऑर्डर फंक्शन डिफाइन कर दीजिए। चलिए यहाँ पर मैंने ऑल ऑर्डर डेटा फंक्शन इस सेक्शन में डिफाइन किया, यानी कि ये फंक्शन है, इसको हम डिफिनीशन नीचे की तरफ करेंगे, बॉटम में, सबसे बॉटम में आएंगे, ठीक है। ये आपका फंक्शन है क्रिएट डिलीवरी फंक्शन, इसके जस्ट नीचे यहाँ पर कमेंट पास करेंगे स्टार्ट ऑल यानी कि मैनेज ऑर्डर coding है ना, इस सेक्शन में डिफाइन कर दिया, यानी कि ऑर्डर को मैनेज करने को coding यहाँ पर रहेगा। एक कांस्टेंट बनाया जरा ऑल ऑर्डर डेटा फंक्शन के नाम से, इसके मैंने कांस्टेंट बनाया और यहाँ पर इसके अंदर यानी कि इसके अंदर आपको एक फंक्शन कॉल करना है शो शो ऑर्डर डेटा के नाम से, show all order, show all order इसके नाम से एक फंक्शन कॉल कर लीजिए यहाँ पर। बस इसका फंक्शन यानी कि इसका डेफिनेशन हम नीचे की तरफ करेंगे, यानी कि इसका डेफिनेशन हम यहाँ पर नीचे की तरफ करेंगे तो शो ऑल ऑर्डर यहाँ पर डिफाइन करिए जरा शो ऑल ऑर्डर इसके नाम से कांस्टेंट बनाएंगे, सॉरी, तो एक कॉन्स्ट कीवर्ड यहाँ पर डिफाइन कर देंगे। उसके बाद आपको इसका डेफिनेशन करना है इस तरीके से, ठीक है। हमने इस पर यहाँ पर कॉल किया, यहाँ पर अगर आपने अलर्ट लगाया, अच्छा एक काम करिए जरा, लेट एक वेरिएबल बनाए जरा ऑल ऑर्डर डेटा के नाम से, ऑल ऑर्डर डेटा इसके नाम से यहाँ पर वेरिएबल बनाइए और यहाँ पर डिफाइन करिए जरा। अच्छा यहाँ पर देखिए एरो फंक्शन छूट गया तो ये मैंने इसे डिफाइन किया। आपको यहाँ पर गेट ऑल डेटा इस फंक्शन को कॉल करना है, गेट ऑल डेटा, और यहाँ पर आपको ऑल ऑर्डर डेटा नाम का जो की है वो दे देना है। तो ऑल ऑर्डर डेटा इसको हम यहाँ पर दे देंगे। अच्छा ऑर्डर का जो ओ होगा वो कैपिटल होगा, इसे हमने डिफाइन किया। और कंसोल डॉट लॉग सर्च करेंगे अगर आप, तो जितना भी ऑर्डर हुआ होगा वो दिख जाएगा पेज लोड होते ही। तो ऑल ऑर्डर डेटा यहाँ पर शो कर दीजिए, यानी कि ये जो है आपको यहाँ पर कॉपी करना है और यहाँ पर कंट्रोल भी कर देना है, इससे शो हो जाएगा। रिलोड करके आप टेस्टिंग करते हैं इस चीज़ की, मैंने रिलोड किया, लेकिन रिलोड करने से पहले आप कैच क्लियर कर लेंगे, क्योंकि जब आपने JavaScript की फाइल में चेंजेस किया है तो कैच क्लियर कर लेंगे तभी आपका ये काम करेगा। तो मैंने कैच क्लियर किया इस तरीके से। अब अगर हम रिलोड करें, यहाँ पर मैंने रिलोड किया और इंस्पेक्ट करके अगर मैं कंसोल में जाऊँ तो हमें ऑर्डर डेटा दिख जाएगा। ये देखिए ना, कंसोल में आएंगे, लेकिन कंसोल में हमें कुछ दिखा नहीं क्योंकि हमने शायद कंसोल डॉट लॉग, कंसोल डॉट लॉग पर कर रखा है हमने। रिलोड करिए फिर से जरा, है ना, कुछ नहीं आ रहा है। तो एक काम करिए, एप्लीकेशन में जाइए। एप्लीकेशन में जाने के बाद आपको यहाँ पर डिफाइन करना है, कुछ तो आना चाहिए यहाँ पर, बट कुछ नहीं आ रहा है। तो एप्लीकेशन में जाएंगे और देखिए किस नाम से की है आपका ऑल ऑर्डर डेटा, इसके नाम से कॉपी करिए जरा कंट्रोल सी करके, ठीक है। यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर हम यहाँ पर नाम चेंज कर देंगे, कंट्रोल भी इस तरह से डिफाइन करेंगे ऑल ऑर्डर डेटा, ठीक है। पेज लोड होती है, हमारा कॉल होना चाहिए, बिल्कुल सही है, कोई इशू नहीं है। ये हमारा कॉल हो रहा है कि नहीं कॉल हो रहा है ये डिफाइन करेंगे सबसे पहले। तो अलर्ट करिए जरा इसके अंदर, ये कॉल हो रहा है कि नहीं हो रहा है ये पता करना है हमें। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे तो अलर्ट होना चाहिए, बट नहीं हुआ। कैच क्लियर कर लेंगे एक बार और, हो सकता है कि जो है हमारा फंक्शन कॉल नहीं हो पा रहा हो सही से, तो मैंने कैच क्लियर किया, ठीक है। उसके बाद रिलोड करने के बाद आपका अलर्ट होना चाहिए, लेकिन देखिए अलर्ट नहीं हो रहा है, इसका मतलब हमारा जो फंक्शन है कॉल ही नहीं हो रहा है, यानी कि जो फंक्शन हमारा ऑल ऑर्डर डेटा फंक्शन ये हमारा कॉल नहीं हो पा रहा है। कंट्रोल जेड मैंने इसको यहाँ से हटाया और ऊपर की तरफ जाएंगे कि जहाँ पर आपने एलसिफ डिफाइन किया था, ये रहा आपका एलसिफ, ठीक है। तो ऑल ये देखिए दो दो बार HTML लग गया, इसकी वजह से वो कॉल नहीं हो पा रहा है, ठीक है। अब अगर हम रिलोड करके टेस्टिंग करें, मैंने रिलोड किया और इंस्पेक्ट करके कंसोल में जाएंगे तो हमें पता चल जाएगा कि कंसोल में क्या आया, ठीक है। कंसोल में जाइए, ये देखिए एरे आ गया। तो सारा ऑर्डर डेटा, इसमें मल्टीपल डेटा हो सकता है, इसके लिए लूप चलाएंगे हम और प्रेजेंट करेंगे। तो लूप चलाना है आपको, तो फॉर लूप चलाएंगे किसके लिए, नीचे की तरफ आइए सारा बॉटम में फिर से यहाँ पर आपको डिफाइन करना है। तो हम फॉर ईच लूप चलाएंगे ऑल ऑर्डर डेटा के लिए। तो ऑल ऑर्डर सबसे पहले तो लिस्ट को सेलेक्ट कर लीजिए जिसमें आपको अपेंड करना है। तो ये रहा आपका टी बॉडी, इसके अंदर ये जो क्लास है कॉपी करिए जरा कंट्रोल सी करके, पेज लोड होते ही हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे इस चीज़ को। तो लेट एक और बनाएंगे जरा हम इस तरीके से ऑल ऑर्डर लिस्ट, इसके नाम से मैंने वेरिएबल बनाया और डॉक्यूमेंट का यूज करेंगे, डॉट क्वेरी सेलेक्टर डिफाइन करेंगे इस तरीके से, और यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे हम डॉट ला के कंट्रोल we, यानी कि डॉट कंट्रोल we, इसको हमने सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। टर्मिनेट लास्ट में कर देंगे। उसके बाद आपको लूप चलाना है, तो लूप किसके लिए चलेगा, ऑल ऑर्डर डेटा, इसके लिए लूप चलेगा। फॉर फॉर ईच चलाएंगे इस तरीके से, मैंने फॉर ईच लूप डिफाइन किया और यहाँ पर डेटा के नाम से प्रॉपर्टी सेट करेंगे और कॉमा लगा के इंडेक्स के नाम से प्रॉपर्टी सेट कर देंगे, ठीक है। तो डेटा कॉमा इंडेक्स मैंने डिफाइन किया, इसमें इंडेक्सिंग नंबर आ जाएगा और इसमें आपका ऑब्जेक्ट आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर टर्मिनेट कर देंगे, किसमें आपको अपेंड करना है, all order data list, copy करिए जरा, कंट्रोल भी करेंगे, डॉट इनर HTML डिफाइन करेंगे, इस तरीके से प्लस इक्वल टू डिफाइन करेंगे और बैक टिक का सिंबल देना है, टर्मिनेट करेंगे और यहाँ पर हम प्रेजेंट करेंगे, ठीक है। तो आपको यहाँ पर टीआर को प्रेजेंट करना है। यहाँ पर ये जरा ऑल ऑर्डर डिजाइन में ये जो टी बॉडी इसके अंदर जो टीआर है इसको पूरा यहाँ से कंट्रोल एक्स कर लेंगे, कंट्रोल एक्स यानी कि कट कर लेंगे और यहाँ पर लाके कंट्रोल भी कर देंगे। थोड़ा मैनेज करना होगा इसको, तो मैंने यहाँ से लेकर के यहाँ तक सेलेक्ट किया और टैब प्रेस कर दूंगा तो ये मैनेज होएगा, ठीक है। अब आपको एक एक करके चीज़ों को यहाँ पर शो करना है, तो सबसे पहले सीरियल नंबर शो करना है यहाँ पर, तो डॉलर के साथ टेम्पलेट लिटिल के अंदर इंडेक्स को प्रेजेंट कर दीजिए। अगर आप रिलोड करके टेस्टिंग करोगे तो देखिए कुछ हमें इस तरह से जीरो दिखेगा यहाँ पर, ठीक है। तो जीरो दिखना नहीं चाहिए, यहाँ पर हमें वन दिखाना है, तो प्लस वन कर देंगे इस तरीके से, ठीक है, वन आ जाएगा। उसके बाद आपको क्या शो करना है, ये देखिए प्रोडक्ट, तो प्रोडक्ट में इमेज शो होगा, इसके अंदर यहाँ पर एंटर करेंगे और यहाँ पर I M G tag को स्टार्ट करेंगे, यानी कि यहाँ पर आपको डिफाइन करना है I M G tag को। अच्छा, एस आर सी का वैल्यू डिफाइन करेंगे, सिक्स इक्वल टू का सिंबल देंगे। थोड़ी देर में यहाँ पर डिफाइन करेंगे, मैं आपको पहले तो कुछ करना होगा, इसमें विद दे दीजिए जरा, तो मैंने W I D T H ये डिफाइन कर, सॉरी विद डिफाइन कर देंगे इस तरीके से, W I D T H, ये मैंने विद डिफाइन किया और इसका विद डिफाइन कर दिया थर्टी, यानी कि थर्टी डिफाइन करेंगे। उसके बाद जो है आपको यहाँ पर क्लास देना है, एक क्लास का यूज करेंगे और यहाँ पर डिफाइन कर देंगे राउंडेड हाइफन सर्कल, यानी कि बिल्कुल हमें गोला दिखाने के लिए राउंडेड हाइफन सर्कल ये क्लास दे दिया मैंने, ठीक है।
यहाँ पर क्या देना है वो हम यहाँ से देखेंगे। देखिए जो डेटा है उसको थोड़ी देर के लिए, यानी कि जो डेटा आ रहा है यहाँ पर कंसोल डायलॉग में पास करके रखिए ताकि हम इसके अंदर से कुछ प्रॉपर्टी वगैरह देख सकें। तो ये जो डेटा है इसको कंसोल कर दीजिए। अगर आप रिलोड करके टेस्टिंग करोगे इस चीज़ की, मैंने रिलोड किया, अच्छा एरर हो गया क्योंकि यहाँ पर हमारा ये काम नहीं करेगा, तो इसको थोड़ी देर के लिए हटा दीजिए, ठीक है, ये हटा देंगे। अगर आप रिलोड करें, इंस्पेक्ट करके कंसोल में जाएँ हम, तो हमें पता चल जाएगा कि हमारा जो है फोटो कैसे रीड करना है हमें। तो ऑब्जेक्ट को ये जो ऑब्जेक्ट है इसको ब्राउज करिए और देखिए प्रोडक्ट इन्फो के नाम से एक प्रॉपर्टी इसके अंदर, प्रोडक्ट इन्फो के अंदर से अगर हम थंब को रीड कर लें तो हमें वो इमेज मिल जाएगा, ठीक है। तो बस यहाँ पर आपको डॉलर के साथ टेम्पलेट रीड करना और डेटा के अंदर से डेटा डॉट प्रोडक्ट इन्फो सबसे पहले रीड करेंगे तो प्रोडक्ट इन्फो इस तरह से लिखा गया है, वो रीड करेंगे, उसके अंदर से आपको थंब को रीड कर लेना है। रिलोड करके टेस्टिंग कर लेंगे जरा इस चीज़ की, मैंने इसको कट कर दिया, रिलोड करेंगे तो देखिए जरा ये हमारा दिख जाएगा फोटो, ठीक है। उसके बाद टाइटल शो करना है, तो टाइटल शो करने के लिए इसी को जरा कॉपी करिए कंट्रोल सी करके, मैंने कंट्रोल सी किया और यहाँ पर डिफाइन करें कंट्रोल we, यानी कि इसके अंदर से हमें टाइटल, टाइटल नाम का प्रॉपर्टी रीड कर लेना है। तो टाइटल अगर आपने रीड किया तो टाइटल यहाँ पर आपको दिख जाएगा, रिलोड करिए, ये देखिए टाइटल दिख गया। उसके बाद क्वांटिटी, तो यहाँ पर आएंगे, इसके जस्ट नीचे कंट्रोल we करेंगे, क्वांटिटी आपको डायरेक्ट रीड करना है, प्रोडक्ट इन्फो नहीं रीड करना है यहाँ पर, डायरेक्ट क्वांटिटी। तो क्यू टी वाई के नाम से वेरिएबल है, इसको डिफाइन करेंगे तो आपका क्वांटिटी आ जाएगा। रिलोड करिए जरा, ये देखिए फाइव आ गया। प्राइस, तो प्राइस के नाम से भी प्रॉपर्टी है, इसको कॉपी करिए जरा कंट्रोल सी करके, यानी कि इन दोनों को हम कॉपी कर लेंगे, कंट्रोल सी करके इसको मैंने कॉपी किया, कंट्रोल we करेंगे और यहाँ पर प्राइस, फाइनल प्राइस के नाम से मेरे ख्याल से, तो फाइनल प्राइस लिखेंगे इस तरीके से, ठीक है। ये आपका रीड होकर आ जाएगा। रिलोड करके टेस्टिंग कर लेते हैं इस चीज़ की, सॉरी <clears throat> यहाँ पर मैंने रिलोड किया, ये देखिए फाइनल प्राइस आ गया। एड्रेस डिफाइन करेंगे तो एड्रेस आपका यूजर इन्फो के अंदर होगा। जरा इंस्पेक्ट करके यहाँ पर देख लीजिए, इंस्पेक्ट करके अगर हम कंसोल में जाएंगे, ये ऑब्जेक्ट आया, इसके अंदर से यूजर इन्फो को अगर आप ब्राउज करेंगे तो आपको एड्रेस मिल जाएगा। ये देखिए ना एड्रेस यहाँ पर डिफाइन है, तो यूजर इन्फो के अंदर से एड्रेस आपका आएगा। तो इसी को जरा फिर से यहाँ पर डॉलर के साथ टेम्पलेट लिटिल करेंगे और यहाँ पर जो डेटा है, डेटा के अंदर से dot user info, user info नाम का प्रॉपर्टी रीड करेंगे, इसके अंदर से हम एड्रेस को रीड कर लेंगे, ठीक है। सॉरी कंट्रोल जेड एड्रेस, ये मैं डिफाइन कर दूंगा तो ये एड्रेस आ जाएगा। रिलोड करके टेस्टिंग करिए जरा, यहाँ पर इसको मैं कट कर देता हूँ, मैंने रिलोड किया, ये देखिए एड्रेस आ गया। उसके बाद state, city, state, country, pin code, ये सब आपका यूजर इन्फो के अंदर से ही रीड होगा, तो इसको कॉपी करिए जरा कंट्रोल सी करके और यहाँ पर सभी तीन जगह पे आपको कंट्रोल भी कर देना है इसे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर डिफाइन करना आपको स्टेट, उसके बाद आपको यहाँ पर डिफाइन कर देना है कंट्री, तो मैंने यहाँ पर डिफाइन कर दिया कंट्री, उसके बाद आपको डिफाइन कर देना है पिन कोड, तो मैंने यहाँ पर डिफाइन कर दिया पिन कोड। अब रिलोड करके टेस्टिंग करिए जरा इस चीज़ की, मैंने यहाँ पर ये देखिए तीनों आ गया। परचेज डेट यहाँ पर शो करना है, तो परचेज डेट के लिए यहाँ पर आपको क्या करना है, डॉलर के साथ टेम्पलेट लिटिल करना और यहाँ पर जो है परचेज डेट के नाम से प्रॉपर्टी है हमारे पास, इसको यहाँ पर इसको हटाइए जरा, data dot purchase date, sorry control Z, कुछ ज़्यादा मिस्टेक हो गया, अच्छा ठीक है, अच्छा एक और एक्स्ट्रा लग गया ये चीज़, तो हटाएंगे यहाँ से, इसको भी हटा देंगे, एक एक्स्ट्रा लग गया इसके अंदर। यहाँ पर आपको लिखना है data dot purchase date, data dot purchase परचेज डेट, ये मैंने डिफाइन कर दिया। तो देखते हैं डेट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। रिलोड करके टेस्टिंग करिए जरा इस चीज़ की। ये देखिए डेट आ गया, तो ये डेट हमारा फॉर्मेट होके आना चाहिए। तो डेट फॉर्मेट हो गया, इसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पर इसको कंट्रोल एक्स करिए जरा, और इसके लिए फॉर्मेट डेट नाम के एक फंक्शन कॉल करेंगे। तो फॉर्मेट डेट इसके नाम से फंक्शन कॉल करिए जरा इस तरीके से, और यहाँ पर इसके अंदर इसको भेज दीजिए जरा। तो फॉर्मेट डेट का मैं डी कैपिटल रखता हूँ इस तरीके से। इसको डिफिनेशन करेंगे, कॉपी करिए जरा कंट्रोल सी करके, इसका डिफाइन डिफिनेशन कहाँ करेंगे हम, इसके ऊपर, यानी कि इसके ऊपर आप कहीं पर भी कर सकते हो। तो इसके ऊपर मैं यहाँ पर कमेंट पास करता हूँ जरा फॉर्मेट डेट के नाम से, फॉर्मेट डेट इसके नाम से मैंने कमेंट पास किया, और यहाँ पर कांस्टेंट बनाऊंगा इस तरीके से कंट्रोल भी, और यहाँ पर मैं डेट को रिसीव कर लूंगा। तो डेट स्ट्रिंग जो आ रहा है उसको रिसीव करिए इस तरीके से, डेट एस टी आर, इसको मैंने रिसीव कर लिया। उसके बाद यहाँ पर आएंगे, आपको यहाँ पर क्या करना है, अच्छा यहाँ पर इक्वल टू छूट गया, ये लगा देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले लेट एक वेरिएबल बनाना है जरा डेट के नाम से, और इक्वल टू का सिंबल देंगे। आपको डेट यानी कि न्यू कीवर्ड के साथ डेट का ऑब्जेक्ट प्रिपेयर करना है, तो न्यू डॉट डेट इसको डिफाइन करेंगे, और इसके अंदर जो डेट स्ट्रिंग आया आपका उसको लिख दीजिए इस तरीके से। उसके बाद आपको इसी डेट के अंदर से बहुत सारी चीज़ों को रीड करना है, जैसे लेट एक वेरिएबल मैंने बनाया डी डी यानी कि डेट के नाम से, और यहाँ पर जो डेट है आपका ये वाला जो डेट है इसके अंदर से गेट फुल गेट डेट इसको कॉल करेंगे तो डेट निकल के आ जाएगा। टर्मिनेट करेंगे, उसके बाद लेट एक वेरिएबल और बनाएंगे एम एम के नाम से, और यहाँ पर डिफाइन करेंगे हम डेट के अंदर से, यानी कि जो डेट हमारे उसके अंदर से get full month sorry get month के नाम से प्रॉपर्टी होता है उसको रीड करेंगे, और यहाँ पर प्लस वन को कॉन्केट कर देंगे क्योंकि जो मंथ है वो आपका जीरो से काउंट होता है, इसलिए प्लस वन लगा देंगे। लेट वाई वाई के नाम से प्रॉपर्टी वेरिएबल बनाइए, और डेट के अंदर से यानी कि जो डेट है उसके अंदर से dot get full year, get full year इसको डिफाइन करेंगे तो आपका फुल ईयर निकल के आ जाएगा। टर्मिनेट कर देंगे। उसके बाद आपको डिफाइन करना है रिटर्न कीवर्ड का यूज करना है इस तरीके से, और यहाँ पर आपको डीडी को रिटर्न कर देना है, उसके बाद प्लस लगाना है, हाइफन का सिंबल देना है इस तरीके से, उसके बाद फिर से प्लस लगाएंगे, एमएम को रिटर्न करेंगे, उसके बाद फिर से प्लस लगाएंगे, हाइफन का सिंबल देंगे, उसके बाद प्लस लगा के आपको वाई वाई को रिटर्न कर देना है। ये तो ये रिटर्न होकर कहाँ जाएगा, ये रिटर्न होकर कहाँ जाएगा, ये जो फंक्शन है हमारा फॉर्मेट डेट वाला, ये कहाँ कॉल हुआ, इसके अंदर कॉल हुआ, कहाँ पर, यहाँ पर कॉल हुआ, तो यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, तो अब अगर आप रिलोड करोगे तो इस तरीके से डेट नहीं दिखेगा आपको। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे तो ये हमें कुछ फॉर्मेट डेट दिखेगा। ये देखिए ना पच्चीस आठ दो हज़ार तेईस, तो जीरो आठ आना चाहिए यहाँ पर, यानी कि जीरो एट आना चाहिए। इसके लिए क्या करेंगे, ऊपर की तरफ आइए, इसी फंक्शन के अंदर फिर से यहाँ पर आएंगे, आपको डी डी सबसे पहले सेलेक्ट करना है, D D is less than ten. अगर डी डी हमारा लेस देन टेन है, दस से छोटा है, तो हम डिफाइन करेंगे इस तरीके से कि जो है D D equals to D D plus one, यानी कि D D equals to plus लगा के, यानी कि जीरो को उसके साथ कॉन्केट कर देंगे डी डी में, अदरवाइज आपका डी डी चला जाएगा। इसे डिफाइन कर देंगे, टर्मिनेट करके उसको कॉपी पेस्ट कर लीजिए। उसके बाद आपको एम एम के लिए भी कर देना है, यानी कि मंथ के लिए। तो मंथ हमारा अगर दस से छोटा होगा तो मंथ में मंथ ही जाएगा। तो ये जो मंथ है इसको यहाँ पर सबसे पहले लिखिए इस तरीके से, उसके बाद यहाँ पर लिख दीजिए, उसके बाद आपको यहाँ पर लिख देना है इस तरीके से, उसके बाद आपको यहाँ पर लिख देना है। ठीक है, तो मंथ अगर हमारा दस से छोटा है, अभी दस, दस से छोटा है मंथ, यानी कि एट आ रहा है, तो दस से छोटा है तो उसके साथ जीरो को कॉन्केट कर देंगे, यानी कि जीरो उसके साथ जुड़ जाएगा। रिलोड करके टेस्टिंग करिए, देखिए अब इस तरीके से आएगा। इसके साथ अगर आपको टाइमिंग भी डिफाइन करना है तो टाइम डिफाइन करने के लिए यहीं पर आइए जरा, इस तरह से प्लस लगाएँगे और एक स्पेस देंगे और यहाँ पर फिर से प्लस लगाएँगे और जो डेट है उसके अंदर से dot to locale time string, to locale time string इस फ़ंक्शन को कॉल कर देंगे तो आपका टाइम भी इसके साथ आ जाएगा। रिलोड करके टेस्टिंग करिए जरा, ये देखिए अब टाइम भी आ गया आठ उन्नीस पच्चीस है ना, इस तरीके से आ गया टाइम। नेम डिफाइन करना है, user name, mobile, password, sorry name, user name, mobile, ये सब डिफाइन करना है। तो नीचे की तरफ इसमें आएँगे फिर से नीचे की तरफ, ये देखिए आपने ये शो किया, यहाँ पर इसको कॉपी करिए जरा कंट्रोल सी करके, तो नेम भी आपका यूजर इन्फो के अंदर ही है, कंट्रोल भी करिए और यहाँ पर नेम नाम का फुल नेम के नाम से मेरे ख्याल से प्रॉपर्टी, तो फुल नेम को रीड कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर कंट्रोल भी करना है और यहाँ पर आपको डिफाइन कर देना है यूजर ईमेल के नाम से प्रॉपर्टी रीड करिए। उसके बाद आपको यहाँ पर कंट्रोल भी करना है और मोबाइल के नाम से प्रॉपर्टी उसको रीड कर लेंगे, ठीक है, ये डिफाइन करिए। रिलोड करके टेस्टिंग कर लेते हैं इस चीज़ की, मैंने रिलोड किया, ये देखिए ना आ गया सारा चीज़। उसके बाद ये जो ऑर्डर प्लेस है इसको भी आपको चेंज करना है, तो ये ऑर्डर प्लेस डायनेमिक लिखा यानी कि स्टैटिक लिखा गया, इसको हटाएंगे, इंटर कर लेंगे और यहाँ पर हम डिफाइन करेंगे इस तरीके से। क्या डिफाइन करेंगे, डॉलर के साथ टेम्पलेट लिटिल करेंगे और यहाँ पर जो हमारा डेटा है उसके अंदर से स्टेटस नाम का प्रॉपर्टी रीड करेंगे तो आपका सॉरी स्टेटस <clears throat> इसको रीड कर लीजिए। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे तो देखिए हमारा कुछ स्टेटस इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है, ये आ गया, ठीक है। अब हमें इस पर काम करना है, यानी कि डिस्पैच पे क्लिक करते ही ये डिस्पैच होना चाहिए, यानी कि जो है ये हमारा प्रोसेसिंग में चला जाना चाहिए, ठीक है। तो अभी हमारा ऑर्डर प्लेस हुआ है, जैसे हम इस पर डिस्पैच पे क्लिक करेंगे ये प्रोसेस में जाना चाहिए और डिस्पैच का बटन हमारा डिसेबल होना चाहिए। तो आइए जरा, ठीक है, <clears throat> नीचे की तरफ आएंगे तो ये जो डिस्पैच वाला बटन है सर, सबसे पहले इसमें कुछ क्लास दे दीजिए। तो मैंने यहाँ पर क्लास दे दिया जरा डिस्पैच के नाम से, डिस्पैच हाइफन बी टी एन, इसमें मैंने क्लास दिया इस तरीके से। इसको कॉपी कर लेते हैं कंट्रोल सी करके, सभी डिस्पैच बटन को एक, एक ही साथ सेलेक्ट करेंगे। तो जो लूप है इसको थोड़ी देर के लिए मिनिमाइज करिए, यहाँ पर आएंगे, लेट एक वेरिएबल बनाए जरा ऑल डिस्पैच बी टी एन के नाम से, तो ऑल डिस्पैच बी टी एन इसके नाम से मैंने वेरिएबल बनाया। और यहाँ पर क्या करेंगे, जो आपका लिस्ट है यानी कि जो ऑल ऑर्डर लिस्ट जो है इसके अंदर से ऑल ऑर्डर लिस्ट के अंदर से dot query selector all define करेंगे इस तरीके से, और यहाँ पर क्वेरी सिलेक्टर ऑल लिखेंगे, ठीक है। और यहाँ पर डिस्पैच वाले बटन को सेलेक्ट कर लेंगे। तो मैंने कंट्रोल भी किया, डिस्पैच वाला बटन सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, फॉर लूप चलाना है। तो फॉर ऑल डिस्पैच बी टी एन यानी कि ऑल डिस्पैच बी टी एन। अच्छा, सबसे पहले तो एक वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे, लेट बी टी एन के नाम से वेरिएबल डिक्लेयर करिए। उसके बाद ऑफ कीवर्ड का यूज करेंगे और यहाँ पर मैंने डिफाइन किया। इसके बाद आपको बी टी एन पे क्लिक करते ही काम करना है, तो B T N dot on click define करेंगे इस तरीके से, on click equal to function, function keyword के साथ मैंने डिफाइन किया, इस तरीके से इक्वल टू डिफाइन करेंगे और यहाँ पर मैंने फंक्शन कीवर्ड का यूज किया। टर्मिनेट यहाँ पर नहीं करेंगे, ये देखिए ना, और इस पर अलर्ट करिए जरा, यानी कि इस पर क्लिक होते अलर्ट करके टेस्टिंग करिए जरा इस चीज़ की। मैंने रिलोड किया इस तरीके से, इस पर क्लिक करूंगा मैं, इस पर क्लिक करूंगा तो देखिए अलर्ट हो जाएगा। इसका मतलब इस पर क्लिक करते इसको अपडेट करना है, यानी कि जो ऑर्डर प्लेस लिखा हुआ है ऑब्जेक्ट के अंदर उसको आपको अपडेट करना है। तो सबसे पहले उस ऑब्जेक्ट को निकालना होगा आपको, तो जिस पे क्लिक हो रहा है उसका इंडेक्सिंग नंबर भी आपको चाहिए। तो एक काम करिए जरा, ये जो आपका फॉर चल रहा है यानी कि इसको ऊपर वाला जो इनर HTML इसको डिफाइन ओपन करेंगे और जिस बटन पे क्लिक होगा उसके साथ हम इंडेक्स को बाइंड कर देंगे। तो यहाँ पर आप इंडेक्स के नाम से एक प्रॉपर्टी सेट करिए इस तरीके से, यानी कि एट्रीब्यूट सेट करिए और डॉलर के साथ इंडेक्सिंग नंबर यहाँ से जोड़ देंगे, तभी हम उस प्रोडक्ट को निकाल पाएंगे जिसको हमें अपडेट करना है, ठीक है।
तो लेट एक वेरिएबल बनाया जरा इंडेक्स के नाम से, मैंने यहाँ पर इंडेक्स के नाम से वेरिएबल बनाया और यहाँ पर क्या करेंगे, दिस डॉट गेट एट्रीब्यूट, यानी कि जिस पे क्लिक हो रहा है उसके अंदर से गेट एट्रीब्यूट फंक्शन को अप्लाई करेंगे इस तरीके से और यहाँ पर निकाल लेंगे हम इंडेक्स को, यानी कि इंडेक्स निकाल लेंगे तभी हमारा काम होगा। तो मैंने यहाँ पर इंडेक्स निकालने के लिए अलर्ट डिफाइन किया इंडेक्स को, यानी कि इंडेक्स को मैंने अलर्ट में रखा, टर्मिनेट कर देंगे इस तरीके से और चेक करेंगे। मैंने रिलोड किया इस तरीके से और यहाँ पर क्लिक करूँगा, यानी कि डिस्पैच पे जाके क्लिक करूँगा तो देखिए क्या होगा, अलर्ट में जीरो आया। उसके बाद अगर हम एक और होता उस पर क्लिक क्लिक करते तो और भी आता, ठीक है। तो फिलहाल हमें क्या करना है, यहाँ पर आइए ज़रा, एक और प्रोडक्ट परचेज करना है तो मैं दूसरा प्रोडक्ट कोई परचेज कर लेता हूँ। यहाँ पर जाता हूँ और इस पर क्लिक कर देता हूँ बाय नाउ पे, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ से मैंने क्वांटिटी डिफाइन किया, मैंने यहाँ पर डिफाइन कर दिया, मैंने फोर डिफाइन कर दिया क्वांटिटी और कैश ऑन डिलीवरी सेलेक्ट करके मैं बाय प्रोडक्ट पर क्लिक करता हूँ, ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। अगर आप यहाँ पर रिलोड करेंगे तो दो डेटा दिखना चाहिए, देखिए दो डेटा दिखा। अच्छा, जो करंट ऑर्डर यानी कि जो करंटली ऑर्डर हमारा प्लेस हुआ, जैसे करंट ऑर्डर ये प्लेस हो तो ये ऊपर की तरफ दिखना चाहिए, यानी कि सबसे पहले दिखना चाहिए ये चीज़, ठीक है। तो इसके लिए क्या करना है, इसके लिए आपको बाय प्रोडक्ट डॉट जेएस में आना है। तो buy product dot JS pages के अंदर होगा, पेजेस के अंदर से ये जो है बाय प्रोडक्ट डॉट जेएस इसको ओपन करेंगे और यहाँ पर देखिए आपने पुश फंक्शन अप्लाई किया था, यहाँ पर आप अनशिफ्ट नाम का फंक्शन होता है उसको अप्लाई करेंगे, पुश नहीं अप्लाई करेंगे, यहाँ पर आप अनशिफ्ट नाम का फंक्शन अप्लाई करेंगे। अब जो भी ऑर्डर होगा वो पहले इंडेक्स पे दिखेगा, यानी कि जीरो से स्टार्ट होगा, ठीक है, पहले वो दिखेगा। तो अब ये करंटली ऑर्डर हुआ था, एक और ऑर्डर करके देख लेते हैं जरा, मैंने रिलोड किया इस तरीके से, इस पे आ जाएंगे, इसको सबसे पहले कैच वगैरह क्लियर कर लेंगे तब जाके ऑर्डर करेंगे। तो यहाँ से मैंने कैच को क्लियर कर लिया, उसके बाद रिलोड करके ऑर्डर करेंगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर <clears throat> इस तरीके से रिलोड कर लेता हूँ और यहाँ पर मैंने डिफाइन किया इस तरीके से, ये देखिए मैं यहाँ पर आ, मैंने इसमें डिफाइन कर दिया सेवन, ठीक है। और यहाँ पर मैंने ये चूज़ किया, बाय प्रोडक्ट पे क्लिक कर दूंगा। <clears throat> बाय प्रोडक्ट पे जैसे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आकर रिलोड करेंगे तो देखिए ये टॉप में दिखेगा, है ना, इसका ऑर्डर जो है पहले दिखेगा। अब हमें डिस्पैच पे क्लिक करते काम करना था तो डिस्पैच पे क्लिक करते हमने यहाँ पर इंडेक्सिंग नंबर निकाला था, ये देखिए ना, इस इंडेक्सिंग नंबर निकाला था। तो इसके इंडेक्सिंग नंबर से हम हमें अपडेट किसको करना है, ये जो ऑर्डर प्लेस लिखा हुआ है इसको प्रोसेसिंग प्रोसेसिंग में कन्वर्ट कर देना है। तो ज़्यादा कुछ नहीं करना है इसके लिए। नीचे की तरफ आइए जरा, यानी कि इस पर आ जाएंगे हम एम्प्लॉय डॉट जेएस के अंदर इसको कट कर देंगे। तो सबसे पहले वो प्रोडक्ट चाहिए हमें, तो ऑल प्रोडक्ट जो है आपका ये ये जो ऑल प्रोडक्ट है ना, इस सॉरी ऑल ऑर्डर डेटा जो है इसके अंदर से वो प्रोडक्ट रीड कर लेंगे। ये देखा ऑल ऑर्डर डेटा, इसी के अंदर से वो प्रोडक्ट रीड होगा। तो लेट एक वेरिएबल बना जरा करंट प्रोडक्ट के नाम से, तो मैंने करंट करंट प्रोडक्ट, तो करंट प्रोडक्ट इसके नाम से मैंने प्रोडक्ट के नाम से बना लीजिए, चलिए। तो प्रोडक्ट मैंने डिफाइन किया इससे करंट प्रोडक्ट के नाम से वेरिएबल। और जो आपका ऑल ऑर्डर डेटा है, यानी कि ऑल ऑर्डर डेटा एरे है, इसके अंदर अगर आपने इंडेक्स को पास कर दिया तो आपका करंट प्रोडक्ट निकल जाएगा। यहाँ पर मैं डिफाइन किया इंडेक्स टर्मिनेट करेंगे, उसके बाद आपको अगर कंसोल में देखना है तो कंसोल डॉट लॉग सर्च करिए और यहाँ पर करंट प्रोडक्ट को जरा प्रेजेंट करिए। मैं टर्मिनेट किया इस चीज़ को। आइए जरा टेस्टिंग कर लेते हैं कि मैंने रिलोड किया, इंस्पेक्ट करके कंसोल में चले जाएंगे। यहाँ से मैं कंसोल में जाता हूँ और कंसोल को क्लियर कर लूँगा। उसके बाद यहाँ पर जाके क्लिक करूंगा, यानी कि डिस्पैच पे क्लिक करेंगे तो देखिए जिस पे आपने क्लिक किया उसी का करंट प्रोडक्ट निकल के आ गया। अब अपडेट किसको करना है, स्टेटस को, इसको अपडेट करना है किसके अंदर, उसके अंदर अपडेट करना है तो ज़्यादा कुछ नहीं करना है इसके लिए। करंट प्रोडक्ट जो निकला इसको हटाइए ज़रा और यहाँ पर इसे लिखेंगे करंट प्रोडक्ट और यहाँ पर डिफाइन करेंगे हम स्टेटस, यानी कि स्टेटस नाम का जो हमारा प्रॉपर्टी उसको रीड करेंगे और उसको इक्वल टू में क्या लिख देंगे हम, प्रोसेसिंग। यहाँ पर लिखिए ज़रा प्रोसेसिंग, मैंने डिफाइन कर दिया इस से, ठीक है। प्रोसेसिंग उसके बाद टर्मिनेट कर देंगे। अब इसको आपको यानी कि जो करंट प्रोडक्ट अपडेट हो जाएगा, देखिए मैंने रिलोड किया, अच्छा कंसोल डायलॉग में फिर से करंट प्रोडक्ट को प्रेजेंट कर दिया, तो कंसोल डायलॉग का करेंगे इस तरीके से और यहाँ पर जो करंट प्रोडक्ट है उसको प्रेजेंट करेंगे। तो अभी तक वहाँ पर क्या लिखा था, ऑर्डर प्लेस लिखा हुआ था, लेकिन अगर करंट प्रोडक्ट को हम यहाँ पर टर्मिनेट करके कंसोल करें, रिलोड करिए ज़रा, इसको क्लियर कर लेंगे, कंसोल को क्लियर करने के बाद उसके बाद आपको डिस्पैच पे क्लिक करना है, ये देखिए ना, इसको क्लिक करेंगे तो देखिए प्रोसेसिंग में कन्वर्ट हो गया स्टेटस आपका। तो अगर ये प्रोसेसिंग में कन्वर्ट हो गए तो यहाँ पर दिखना चाहिए, तो इसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, उस वाले एरे को अपडेट कर देना है, यानी कि जो आपका ऑल ऑर्डर डेटा एरे है, ऑल ऑर्डर डेटा, इसको यूज़ करिए और यहाँ पर इंडेक्सिंग नंबर दीजिए। जिस तरीके से हमने इंडेक्सिंग नंबर के थ्रू करंट प्रोडक्ट को निकाला था यहाँ पर, उसी तरीके से इंडेक्सिंग नंबर को देंगे और करंट प्रोडक्ट को अपडेट कर देंगे उसके अंदर, तो पूरा वो प्रोडक्ट रिप्लेस हो जाएगा और करंट प्रोडक्ट यानी कि जो आपका अपडेटेड प्रोडक्ट है वो चला जाएगा उसके अंदर, ठीक है। अब इसके अंदर क्या करना है, अब हमें डिफाइन करना है यहाँ पर कि जो है ये इंसर्ट हो जाए उसके अंदर, तो इंसर्ट डेटा नाम का एक फंक्शन है आपके पास, इंसर्ट डेटा, इसको कॉल करेंगे यहाँ पर और यहाँ से आपको ऑर्डर डेटा यानी कि इसको दे देना है, ऑल ऑर्डर डेटा कॉपी करिए जरा कंट्रोल सी करके, ये की हो जाएगा। उसके बाद कॉमा देंगे, जेसन डॉट स्ट्रिंगिफाई का यूज करेंगे, तो जेसन डॉट स्ट्रिंगिफाई का यूज करेंगे इस तरीके से यहाँ पर, और यहाँ पर सॉरी जेसन डॉट स्ट्रिंगिफाई का यूज करेंगे और यहाँ पर ऑल ऑर्डर डेटा को दे देंगे। टर्मिनेट करने के बाद आपको सोयल अलर्ट में मैसेज देना है, तो सोयल देखिए इस तरीके से यहाँ पर डिफाइन करेंगे हम ऑर्डर डिस्पैच्ड, ऑर्डर डिस्पैच यहाँ पर लिख दीजिए जरा, तो मैंने डिफाइन कर दिया सिक्स डिस सॉरी डिस्पैच्ड, मैंने डिफाइन कर दिया सिक्स ऑर्डर डिस्पैच्ड, उसके बाद कॉमा देंगे और चेक टेबल मैंने डिफाइन कर दिया चेक टेबल, कॉमा देंगे और यहाँ पर सक्सेस का आइकन दे देंगे, मैंने सक्सेस का आइकन इसी से प्रेजेंट कर दिया। टर्मिनेट करेंगे लास्ट में, उसके बाद आपको क्या करना है, गेट ऑल, यानी कि जो ये जो फंक्शन है हमारा, ताकि ये लाइव अपडेट हो जाए, यानी कि लाइव अपडेट करने के लिए इस फंक्शन को हम कॉल कर देंगे शो ऑल ऑर्डर, यानी कि शो ऑर्डर डेटा वाला जो फंक्शन है हमारा, इसको यहाँ पर कॉल कर देंगे। शो ऑल ऑर्डर वाला जो फंक्शन है इसको हम यहाँ पर कॉल कर देंगे तो लाइव हमारा अपडेट हो जाएगा। आइए जरा टेस्टिंग कर लेते हैं इस चीज़ की। मैंने रिलोड किया, रिलोड करने के बाद ये देखिए जो पहला वाला इस पर मैं डिस्पैच पे क्लिक करता हूँ, अच्छा लाइव तो अपडेट हुआ, यानी कि देखिए यहाँ पर प्रोसेसिंग तो लाइव आ गया, लेकिन ये अपेंड हो रहा है। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे तो ये तीन ही बचेगा, पहला वाला प्रोसेसिंग हो जाएगा, ठीक है। इसका सोल्यूशन करने के लिए जो इनर HTML है उसको आपको एम्प्टी करना होगा। तो देखिए इसके पहले जो लूप चला रहे थे इसके लिए इनर HTML, इसको कॉपी करिए जरा कंट्रोल सी करके ऑल ऑर्डर डेटा, और ये देखिए इसके जस्ट नीचे, यानी कि लूप चलने से पहले यहाँ पर कंट्रोल भी करेंगे डॉट, इसका एम्प्टी कर देंगे, यानी कि इसको एम्प्टी कर देना, बस इतना करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, अब यहाँ पर देखिए अगर हम रिलोड करें तो यहाँ पर प्रोसेसिंग आ रहा है, तो जहाँ पर प्रोसेसिंग आएगा उसका जो है आइकन का यानी कि बटन का कलर चेंज कर देना है और ये वाला बटन आपको डिसेबल कर देना है जहाँ पर प्रोसेसिंग आएगा। तो इसका सोल्यूशन करने के लिए बहुत आसान है। यहाँ पर जरा सबसे पहले कलर चेंज करेंगे तो ये आपका प्रोसेसिंग वाला बटन है, यानी कि यहाँ पर प्रोसेसिंग आता है, ये आपका क्लास है, यहाँ पर आपको डॉलर के साथ टेम्पलेट लिटिल टच करना है और यहाँ पर जो आपका डेटा है यानी कि डेटा के अंदर से, सॉरी डेटा के अंदर से हम <clears throat> ये जो डेटा है इसके अंदर से डॉट स्टेटस नाम का प्रॉपर्टी रीड करेंगे। तो स्टेटस को रीड करिए इस तरीके से, सॉरी स्टेटस इसको रीड कर लेंगे और डॉट लगा के status equal to equal to check करेंगे। अगर स्टेटस हमारा प्रोसेसिंग के बराबर है तो प्रोसेसिंग किस तरीके से लिखेंगे आप, जिस तरीके से आपने अपडेट किया होगा। तो प्रोसेसिंग हमने इस तरीके से लिखा था, कॉपी करिए जरा कंट्रोल सी करके, प्रोसेसिंग को मैंने कॉपी किया और इससे मैं चेक कर लूंगा। ये देखिए ना, इससे कंट्रोल भी करेंगे। अगर ये इसके बराबर है तो यहाँ पर यानी कि जो बटन का कलर है वो हम चेंज करेंगे। तो बटन का कलर क्या जाएगा वो यहाँ पर डिफाइन कर दिए, तो मैंने डिफाइन कर दिया B T N hyphen primary, ये कलर हो जाएगा, ठीक है, प्राइमरी। अदरवाइज, अदरवाइज इसके अलावा कुछ है तो B T N hyphen danger रहेगा। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर ये डिफाइन करना है इस तरीके से, और यहाँ पर डुअल कोड का सिंबल देंगे और ये जो बी टी एन डेंजर इसके बाहर लिखा हुआ है इसको यहाँ से कंट्रोल एक्स कर लीजिए, यहाँ पर डिफाइन कर दीजिए कंट्रोल we, ठीक है। तो अब ये कंट्रोल हो जाएगा हमारा। देखिए मैंने क्या डिफाइन किया है, यानी कि क्लास के अंदर ही, यानी कि जो क्लास है उसी के अंदर मैंने रीड किया है। देखिए टेम्पलेट लिटरल का सिंबल दिया है, डेटा के अंदर से स्टेटस को मैंने रीड किया। अगर स्टेटस हमारा प्रोसेसिंग के बराबर है तो बीटीएन प्राइमरी दिखेगा, अगर प्रोसेसिंग के बराबर नहीं है तो बीटीएन हमारा डेंजर दिखेगा। रिलोड करके टेस्टिंग करिए जरा, ये देखिए मैंने रिलोड किया तो ये हमारा प्राइमरी दिखेगा। ये देखिए ना प्राइमरी दिखा, ये हमारा डिसेबल्ड रहना चाहिए। अगर ये प्रोसेसिंग में है तो इसको डिसेबल कर देंगे, ठीक है, ताकि दोबारा डिस्पैच पे क्लिक ना हो। तो उसके लिए भी आपका डिस्पैच वाला बटन यहीं पर है, यहीं पर आइए जरा, यहाँ पर आपको यहीं पर यहाँ पर फिर से चेक करना है, डॉलर के साथ टेम्पलेट लिटरल का यूज करेंगे और डेटा के अंदर से चेक कर लेंगे डेटा डॉट स्टेटस, यानी कि डेटा डॉट स्टेटस अगर हमारा, यानी कि जो हमारा स्टेटस है equal to equal to processing, अगर इसके बराबर है, कॉपी करिए जरा कंट्रोल सी करके, अगर इसके बराबर है तो हम क्या करेंगे, जो बटन है उसको डिसेबल रखेंगे, इसलिए यहाँ पर आपको क्लास देना डिसेबल्ड नाम का क्लास इसलिए डिफाइन कर देंगे। तो डिसेबल्ड नाम का एक क्लास होता है उसको लगा देंगे इस तरीके से। उसके बाद आपको कॉलन का सिंबल देना है। लेकिन अगर जो है हमारा बटन, <clears throat> अच्छा ये हमने कहाँ डिफाइन किया, टीडी के अंदर, सॉरी मैंने टीडी के अंदर इसको डिफाइन कर दिया, तो इसको यहाँ से कंट्रोल एक्स कर लेंगे, कंट्रोल एक्स करिए, इसको आपको यहाँ बटन के अंदर डिफाइन करना था, यानी कि जो बटन है ये वाला इसके अंदर डिफाइन करना था, ये रहा आपका क्लास। तो ये जो बीटीएन इसके जस्ट बाद यहाँ पर कंट्रोल भी करेंगे, ठीक है, ये हो जाएगा। लेकिन अगर हमारा डिसेबल नहीं है तो यहाँ पर डुअल कोड का सिंबल देंगे यहाँ पर, यानी कि प्रोसेसिंग के बराबर नहीं आ रहा है तो बीटीएन प्राइमरी हमारा दिखना चाहिए। इसको कंट्रोल एक्स कर लीजिए जरा यहाँ से इस तरीके से, और इसको, इसको कंट्रोल भी कर देंगे। तो देखिए जरा अब क्या होगा, मैं रिलोड करता हूँ इस तरीके से, मैंने रिलोड किया। अब जो बटन हमारा, यानी कि जहाँ पर प्रोसेसिंग आ रहा है वो बटन हमारा डिसेबल्ड रहेगा, और जहाँ पर हमारा प्रोसेसिंग नहीं आ रहा वहाँ पर हमारा डिस्पैच है, ठीक है, इस तरीके से। तो देखिए क्या लिखना था यहाँ पर, देखिए डेटा के अंदर से, यानी कि क्लास के अंदर, यानी कि जो क्लास एट्रीब्यूट है आपका उसी के अंदर डिफाइन करेंगे, टेम्पलेट लिटरल का करेंगे और डेटा के अंदर से स्टेटस को रीड करेंगे। अगर स्टेटस हमारा प्रोसेसिंग के बराबर है तो बटन हमारा डिसेबल्ड रहेगा, लेकिन अगर बीटीएन उसके अलावा कुछ है तो बीटीएन हाइफन प्राइमरी दिखेगा। देखिए दो जगह बीटीएन प्राइमरी दिखा, यहाँ पर डिसेबल दिखा। अब इसके आपको एक और यहाँ पर डिस्पैच करना है, तो इस पर डिस्पैच पे जैसे आप क्लिक करेंगे, देखिए ये भी हमारा प्रोसेसिंग में कन्वर्ट हो गया और यहाँ पर डिस्पैच हो गया, ये डिसेबल्ड हो गया, ठीक है। तो ये सब लाइव हो रहा है, बहुत रियल टाइम project पे आपको काम करवाया जा रहा है दोस्तों। I hope ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर होंगी। कुछ इशू है जरूर पूछिए, आपकी हेल्प कर दी जाएगी। Thanks for enjoying the premium education of Justforcode. See you soon. जय हिंद, जय भारत।